दोस्तों Pradeep Giri Academy इस चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपको पता है कि हम पार्शियल का टॉपिक स्टार्ट किए हैं और पार्शियल के टॉपिक में हमारा जो टॉपिक चल रहा है Euler's theorem on homogeneous function. इसके पहले मैंने ऑलरेडी दो लेक्चर्स इसके ऊपर ले लिया है और आज ये मेरा तीसरा लेक्चर है और ये भी लेक्चर्स बहुत ही शानदार होने वाला है। इसके अंदर हम अंदर हम कोरोलरी की बात करेंगे। पहले वाले लेक्चर्स में मैंने आपको यूलर्स का प्रूफ बताया था, सेकंड लेक्चर्स में मैंने बताया था कि होमोजीनियस फंक्शंस के सम को कैसे सॉल्व करना है और आज के क्वेश्चंस में हम कोरोलरी की बात करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे हमने ऑलरेडी फर्स्ट ऑर्डर के अगर जो भी क्वेश्चंस थे वो हम डायरेक्ट Eulers Theorem से हम सॉल्व करते थे। इसके बारे में तो आपको आइडिया होगा अगर आपने मेरा पहले वाला लेक्चर्स देखा होगा तो। तो यहाँ पे ये भी आपको याद होगा, कैसे याद रखना है आपको, x है और del u by del x है प्लस y है del u by del y है और इक्वल टू क्या था एन यू। अब देखो यहाँ पे कभी कभी अगर सपोज यहाँ पे z है, यहाँ पे भी z है, तो यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, z आ जाएगा। वो डिपेंड करता है कि फंक्शन कौन से फॉर्म में। सेम यहाँ पे ये फर्स्ट ऑर्डर है और उसी के कोरोलरी, इसे हम क्या बोलेंगे, Euler's Theorem का कोरोलरी है ये, पर ये सेकेंड ऑर्डर है। कहीं पे अगर तुम्हें इस तरह से फाइंड आउट करने के लिए बोला है तो आप ये वाला यूज करो। कहीं पे अगर आपको ऐसा स्क्वायरिंग फॉर्म में दिखाई दे रहा है, मतलब सेकेंड ऑर्डर फॉर्म में दिखाई दे रहा है, तुरंत आपको ये यूज करना है। ये भी याद करना बहुत ईजी है। कैसे याद करोगे, देखो x square del u by del x याद है ना आपको, तो यहाँ पे स्क्वायर ले लो और इसका स्क्वायर यहाँ पे हो गया। Then इसके बाद टू एक्स वाई और del square u upon del x और एक बार क्या आएगा डेल वाई, और प्लस यहाँ पे वाई स्क्वायर, यहाँ पे del u del square u और यहाँ पे क्या आएगा डेल वाई का स्क्वायर इक्वल टू। अब ये पूरा का पूरा आपको याद हो गया। कहीं पे भी अगर आपको फाइंड आउट में ऐसा दिखाई दिया तो तुरंत समझ जाना कि मुझे क्या करना है, कोरोलरी यूज करना है। और अगर आप चाहो तो इसे सेकेंड ऑर्डर इक्वेशन भी आप बोल सकते हो, सेकेंड ऑर्डर फॉर्म का भी बोल सकते हो। ये फर्स्ट ऑर्डर था, ये सेकेंड ऑर्डर, पर एक्चुअल में ये हमारा क्या है, Euler's Theorem है, then ये उसका क्या है, कोरोलरी है। अब यहाँ पे इसका आंसर क्या आएगा, इसका आंसर बहुत सिंपल है, एन है और एन माइनस वन, याद हो गया तुम्हें, एन और एन से छोटा वैल्यू, मतलब अगर समझो यहाँ फाइव है तो फाइव से वन नंबर छोटा क्या होता है four, five multiply by four, n n minus one, और यहाँ पे देखो फंक्शंस कौन से फॉर्म में यू है तो यू लिख दो। तो I think आपको ये दोनों याद हो गया और दोनों के बीच में डिफरेंस समझ में आएगी। क्वेश्चन अगर मुझे क्वेश्चन में फाइंड आउट में ये दिया होगा तो ये यूज करूंगा, अगर फाइंड आउट में ये दिया होगा तो ये यूज करूंगा। अब मैं इसके ऊपर एक क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा, एक क्वेश्चन तो इसके ऊपर सॉल्व कराऊंगा और एक क्वेश्चन ऐसा सॉल्व कराऊंगा जिसके अंदर दोनों आए हैं और जो प्रीवियस ईयर्स में पूछा भी गया है, इसलिए बहुत अच्छे से वन बाय वन चीजों को समझना है। अब यहाँ पे जो मैं क्वेश्चन सॉल्व करा रहा हूँ, यहाँ पे समथिंग दिया है और हमें ये देखो, ये हमें दिया है और अपने को देखो प्रूफ क्या करना है। प्रूफ में अगर आप देखोगे ध्यान से पूरे को देखो, ये पूरा का पूरा ये वाला पार्ट है, तो इससे ये समझ में आया कि ये यूलर्स का थ्योरम है। अब यूलर्स के थ्योरम में आपको पता है कोरोलरी है, तो सबसे पहले अपने को यू को होमोजीनियस होमोजीनियस फंक्शन प्रूफ करना पड़ेगा। तो देखो होमोजीनियस फंक्शन तो पीछे की तरह ही प्रूफ करेंगे। देखो u equal to X cube y plus y cube x upon y minus x. अब आप क्या करते थे दोस्तों, याद होगा आपको, यहाँ पे आप क्या करते थे, कैपिटल एक्स वाई में इसको कन्वर्ट कर देते थे। कैपिटल एक्स वाई में क्या हो जाएगा, एक्स कैपिटल वाई, यहाँ पे क्या आएगा वाई कैपिटल एक्स, और नीचे क्या आ जाएगा वाई और एक्स। अब हमें क्या करना है, put capital X equal to हम क्या लेते थे, स्मॉल एक्स टी। ये सर ये तो आप पूरा पीछे की तरह बता रहे हो, इसलिए मेरे लेक्चर्स को अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो आप मैथ्स में ना 80 आउट ऑफ 80 स्कोर करोगे। चीजों को बस समझो। देन यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे कैपिटल वाई इक्वल टू क्या आएगा, स्मॉल वाई टी। थोड़ा अच्छे से स्मॉल वाई लिख दूं, स्मॉल वाई टी। अब यहाँ पे देखो मैं पुट कर रहा हूँ capital X Y equal to, अब देखो मैं यहाँ पे पुट कर रहा हूँ, यहाँ पे क्या हो जाएगा X cube T cube, Y की जगह पे क्या आ जाएगा स्मॉल वाई और स्मॉल टी, प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा Y cube T cube, X की जगह पे क्या आ जाएगा एक्स और टी। अब अगर ध्यान से देखोगे तो नीचे क्या आएगा, वाई की जगह पे क्या आएगा वाई टी और एक्स की जगह पे क्या आएगा एक्स टी। अब अगर ध्यान से चीज़ों को समझने की कोशिश करोगे तो हम क्या लिखेंगे इसके बाद, F capital X Y equal to, अभी तक मैं पूरा का पूरा सम पीछे की तरह लेके चल रहा हूँ और पीछे की तरह ही सॉल्व करना है यार। अब अगर इसको अगर सिंप्लीफाई में करोगे तो अगर ध्यान से चीज़ों को देखोगे तो देखो टी रेस टू थ्री है और ये टी रेस टू वन है। टी रेस टू थ्री और टी रेस टू वन अगर हम उसको प्लस कर देंगे तो क्या हो जाएगा, देखो ये टी रेस टू थ्री है, टी रेस टू वन, जब भी हम मल्टीप्लाई करते हैं तो हम ऊपर वाले नंबर को प्लस करते हैं तो ये क्या हो जाएगा टी रेस टू फोर। सब मैं यहाँ पे बेसिक से सब चीज़ें बताऊंगा। तो यहाँ से अगर आप देखोगे तो यहाँ पे भी टी रेस टू फोर है, देखो डायरेक्ट आपको दिखा दे रहा हूँ, कॉमन ही ले ले लो। देखो यहाँ पे भी टी रेस टू थ्री और वन मतलब टी रेस टू फोर है, तो ऊपर से कॉमन क्या आएगा टी रेस टू फोर। और अगर नीचे देखोगे तो दोनों में टी है, दिख रहा है आपको, तो यहाँ से टी बाहर आया। अब टी यहाँ से बाहर आया तो दोस्तों ऊपर क्या बचा, ऊपर अगर देखोगे तो आई थिंक एक्स क्यूब बचा है, और अगर देखोगे तो क्या बचा है वाई, यहाँ क्या बचा है प्लस, और यहाँ पे क्या बचा है वाई क्यूब, और क्या बचा है यहाँ पे एक्स। अब यहाँ पे अगर देखोगे तो नीचे क्या बचा है वाई, और क्या बचा है माइनस एक्स। पूरा का पूरा सम पीछे की तरह ही है। अब देखो ये F capital X Y equal to, ये देखो ये क्या हो जाएगा टी थ्री हो जाएगा। मैंने प्रीवियस लेक्चर्स में सॉल्व करके बताया कि जब डिवाइड में हुआ तो माइनस होता है। देन इसके बाद ये वाला पूरा का पूरा टर्म अगर आप देखोगे तो यू की तरह है, तो यहाँ पे मैंने यू लिखा, तो यहाँ पे क्या होगा F capital X Y which is equal to T raise to three, और ये जो यू है मेरा कौन से फॉर्म में, स्मॉल एक्स वाई के फॉर्म में, कौन से फॉर्म में, स्मॉल एक्स वाई के फॉर्म में। अगर इस तरह से अगर हमें मिलता है तो मैं ये बोल सकता हूँ कि जो मेरा यू है, मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ u is a Homogeneous, homogeneous function, किसका होमोजीनियस फंक्शन है? ऑफ एक्स एंड वाई का है, ऑफ डिग्री, डिग्री कितना आएगा बताओ? डिग्री कहाँ से लिखना है दोस्तों? डिग्री यहाँ से लिखना है। डिग्री कितना आएगा? डिग्री 3। अब डिग्री 3 है। अब मुझे देखो, मैंने ये पूरा का पूरा सेम जैसे मैंने पहले सॉल्व किया था वैसे ही सॉल्व कर दिया है। अब ये पूरा का पूरा सॉल्व करने के बाद अब मुझे ऐसा लग रहा है कि नहीं यार, मुझे तो कोरोलरी के फॉर्म में सॉल्व करना है। तो बस अब यहाँ से क्या करना है, यूलर्स का आपको कोरोलरी यूज करना है। किसका कोरोलरी यूज करना है? यूलर्स का। अब यहाँ पे लिखोगे by corollary of Euler's theorem, Euler's theorem का हम कोरोलरी यूज कर रहे हैं। कोरोलरी क्या होता है यूलर्स थ्योरम का, वो लिख दो, याद हो गया, याद मैंने आपको करा दिया था। Del square del x square plus यहाँ पे क्या आएगा two x y, two x y, तो यहाँ पे क्या आएगा del x and del y और डेल स्क्वायर यू। यहाँ पे क्या आ जाएगा y square del square u upon del y square equal to क्या था याद करो, एन था, एन माइनस वन था और यू था। तो दोस्तों सेम यही सेम देखो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ x square del square u upon del x square plus two x y del square u upon del x into del y plus y square del square u upon del y square equal to, yes, what is value of n? या वैल्यू ऑफ एन अपना कितना है, 3 है। तो यहाँ पे दोस्तों क्या आएगा 3, देन 3 माइनस 1 और u का वैल्यू क्या है दोस्तों, तो u का जो वैल्यू है हमारा, हमने ऊपर से हमें लिखना पड़ेगा, u का वैल्यू हमारा क्या है, देखो ये x cube y, x cube y देखना पड़ेगा, आप तो डायरेक्ट देख सकते हो, प्लस वाई क्यूब एक्स और उसके बाद क्या है y माइनस एक्स, उसके बाद क्या है y माइनस एक्स। अब इसी को अगर सिंप्लीफाई करो, देखो फिर से इसी को मैं सिंप्लीफाई कर रहा हूँ, ये देखो x cube del square u upon del x square plus two x y del square u upon del x into del y plus y square del square u upon del y square equal to, yes ये 3 है, ये 3 माइनस 1 कितना होगा, 2 होगा, और यहाँ पे x square y plus y square y cube x upon y minus x. और चाहिए, देखो मैं यहाँ पे डायरेक्ट कर देता हूँ, एक स्टेप बिना मतलब का मुझे एक्स्ट्रा लिखना होगा। इसका कैलकुलेशन आपको रफ में दिखा देता हूँ। देखो ये इसका कैलकुलेशन क्या आएगा, ये थ्री है, थ्री माइनस वन कितना होगा, टू होगा, और दोनों का मल्टीप्लाई कितना होगा, सिक्स होगा। तो फाइनली अब आप चेक कर लो कि ये जो पार्ट आपको मिला है, ये जो भी पार्ट आपको मिला है, ये ये आपका प्रूफ वाला पार्ट आपको मिल गया। आपने किया कुछ नहीं है, आपने पीछे की तरह ही सम सॉल्व किया, आपने देखा कि वो यहाँ तक का सम पीछे की तरह ही है, पर आपने देखा कि स्क्वायरिंग फॉर्म में, तो हमने कोरोलरी वाला अप्लाई किया, कोरोलरी पे बस क्या किया, डिग्री का वैल्यू लिखा और आंसर आ गया। देखो यहाँ पे देखो यही प्रूफ करना था ना आपको, सिक्स है समथिंग है, देखो अपना भी वही आंसर आया ना, सिक्स एंड समथिंग, तो बहुत ईजी है। तो इस तरह से क्वेश्चन आपको आ सकते हैं। अब मैं जो क्वेश्चन लेने जा रहा हूँ, ये क्वेश्चन दो से तीन बार आ चुका है और ये क्वेश्चन एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में भी आप समझ सकते हैं और इसको आप सॉल्व कैसे करेंगे। अब ध्यान से देखना, चीज़ों को समझने की कोशिश करना, कुछ चीज़ें नहीं बताऊंगा, कुछ चीज़ें पुरानी होगी। अब देखो यहाँ पे u equal to x cube sine inverse y by x, थोड़ा सा ये सॉल्व करने में टाइम जाएगा दोस्तों, पर मैं बहुत अच्छे से इसका सॉल्यूशन एक्सप्लेन करके दूंगा। आपको पता होगा कि मेरे स्टेप थोड़े से लेंथी जाते हैं क्योंकि मैं बहुत सारी चीज़ें डायरेक्ट नहीं करता, थोड़ा सा एक्सप्लेन करके करता हूँ कि हर एक बच्चों को समझ में आना चाहिए। अब देखो ये अगर इस दो फॉर्म में इक्वेशन है तो अपन एक को समझो v ले लिए और एक को हम क्या करते हैं w ले लेते हैं, u नहीं लेंगे क्योंकि u ऑलरेडी है। तो यहाँ पे इस फॉर्म में हमारा इक्वेशन अगर सपोज हो गया तो v का वैल्यू क्या आएगा, v का जो वैल्यू है वो क्या आएगा, x cube sine inverse y by x। और सेम अगर यहाँ पे, हाँ सेम अगर यहाँ पे आप देखोगे तो w की जो वैल्यू है, w की वैल्यू क्या होगी, x raise to four tan inverse y by x। पहला मेरा एम होगा दोस्तों कि मैं इसे चेक कर लूँ कि ये होमोजीनियस है कि नहीं है। अगर ये होमोजीनियस है तो आगे का स्टेप मैं आपको बताऊंगा कि आगे का स्टेप आपको क्या करना है, पर फर्स्ट स्टेप अपने को ये चेक कर लेना कि ये होमोजीनियस है कि नहीं। अगर ये होमोजीनियस है तो आगे का स्टेप आप तुरंत फॉलो करेंगे, अपने को पता है कि क्या क्या चीजें चाहिए, उसके अकॉर्डिंग हम कर लेंगे। अब देखो यहाँ पे बहुत सारे बुक में ये डायरेक्ट लिखा होगा कि v is a homogeneous function and therefore उसका जो डिग्री होगा वो लिखा होगा, पर मैं हमेशा बोलता हूँ कि चेक करके किया करो क्योंकि ये आएगा तो सिक्स से एट मार्क्स के लिए आ सकता है। अब आप क्या करते हो, आपको पता है सबसे पहले आप इसे क्या करते हो, कैपिटल एक्स वाई में ले लोगे। कैपिटल एक्स वाई में लेने के बाद क्या हो जाएगा, capital X cube sine inverse और capital Y upon capital X. फिर हम क्या करते हैं, पुट कैपिटल एक्स, ध्यान से समझना, कैपिटल एक्स इक्वल टू हम क्या लेंगे, small X T, and capital Y equal to क्या लेंगे, स्मॉल वाई टी। अब ये क्या हो जाएगा, capital X Y equal to ये क्या हो जाएगा दोस्तों, स्मॉल ऐसा हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा साइन इनवर्स, और यहाँ पे क्या हो जाएगा वाई टी, और यहाँ पे क्या हो जाएगा एक्स टी। ये टी टी कैंसिल हो गया, तो ये क्या हो जाएगा एफ एक्स कॉमा वाई। अब देखो यहाँ से मैं टी थ्री बाहर ले रहा हूँ, ये एक्स क्यूब अंदर ही रख रहा हूँ, ये क्या हो जाएगा साइन इनवर्स, और ये क्या हो जाएगा वाई बाय एक्स। अगर आप ध्यान से देखोगे, बहुत ही प्यार से अगर आप चीज़ों को समझने की कोशिश करोगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा कि ये वाला जो पार्ट है टी थ्री का पार्ट तो सेम है, ये वाला जो पार्ट है ये पूरा का पूरा पार्ट अपना वी वाला पार्ट है, दिख रहा है आपको। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा वी, और याद है इसी वी को हम क्या करते हैं, इसी वी को हम F of capital X Y equal to T cube, और इसे हम क्या करते हैं स्मॉल एक्स वाई के फॉर्म में लिखते हैं। अब ये पूरा का पूरा हो गया, अब ये पूरा का पूरा हो गया। अब सेम यहाँ पे इससे ये पता चला, देखो यहाँ इसी को मैं आगे एक्सटेंड करते जा रहा हूँ, इससे ये पता चला कि यहाँ पे हमें जो दिया है ना v, v is a homogeneous, homogeneous function of, direct मैं लिख रहा हूँ डिग्री लिख दे रहा हूँ, ऑफ डिग्री, डिग्री कितना है बताओ, यहाँ पे चेक करो कितना है डिग्री, थ्री है, तो ऑफ डिग्री थ्री। बहुत सारे बुक में ये डायरेक्ट लिखा है, तो ऐसे आप अगर कभी भी देखो ये कंफ्यूजन आपको बहुत बड़ा होगा, क्योंकि मैं जब आगे टॉपिक पढ़ाऊंगा आप बोलोगे सर यहाँ पे साइन इनवर्स आया, क्योंकि साइन इनवर्स के सम ना होमोजीनियस नहीं होते, पर यहाँ पे याद रखना उसके आगे एक्स क्यूब आया इसलिए ये होमोजीनियस हो गया, नहीं तो फिर इसको ना हमें आगे एक ट्रिक है उससे हम सॉल्व करेंगे, इसको मॉडिफाई फॉर्म से सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे भी आगे वैल्यू आ गया इसलिए ये जो सम था इससे सॉल्व हुआ। अब ये वाला भी सेम पूरा का पूरा सॉल्व करना, और पूरा का पूरा सॉल्व करने के बाद क्या लिखोगे बताओ, सेम लास्ट में आपका इक्वेशन कैसा बनेगा, सेम जब आप वैल्यू पुटअप करोगे ना, तो मैं लिख दे रहा हूँ डायरेक्ट, ये आप चाहो तो डायरेक्ट भी इसके लिख सकते हो, इतना सॉल्व करने की जरूरत नहीं क्योंकि ये सम ऑलरेडी आगे बहुत लेंथ ही जाएगा। तो फिर आप डायरेक्ट यहाँ पे लिख सकते हो, यहाँ पे आपको पता है क्या आएगा, टी रेस टू फोर आएगा, और क्या आएगा X raise to four, X raise to four आएगा, और क्या हो जाएगा ये टेन इनवर्स, और ये क्या हो जाएगा स्मॉल वाई अपॉन एक्स। फिर बाद में आप क्या करोगे, जब पुटिंग करना ये तो आप सीख लिए हो, फिर ये क्या करोगे टी रेस टू फोर, और ये पूरे को आप क्या लिखोगे, क्या है ये आपका डब्ल्यू है, और फाइनली यहाँ पे क्या लिखोगे F of capital X Y equal to T raise to four F of small X Y. अब ये हो गया, अब ये हो गया तो यहाँ पे आप एक लाइन लिख सकते हो, जो लाइन लिख रहे हो क्या लिखोगे यहाँ पे, यहाँ लिखोगे W is a homogeneous, function of degree कितना आएगा बताओ, ऑफ डिग्री, डिग्री कितना आएगा दोस्तों, 4। यहाँ तक आपको चीजें समझ में आ गई। अब यहाँ तक चीजें समझ में आने के बाद अब मैं आता हूँ अपने क्वेश्चन पे कि हमें फर्स्ट ऑर्डर अप्लाई करना है, क्योंकि अब अगर होमोजीनियस हो गया तो अपन क्या करेंगे, अब हमें देखना है कि मुझे अप्लाई क्या करना है, ये वाला करना है कि ये वाला करना है। अगर मुझे कभी-कभी होता है कि दोनों का मिक्सअप भी करना होगा, कहीं मुझे देखना होगा प्रूफ में ये वाला ये दोनों होंगे तो दोनों अप्लाई करना पड़ेगा, तो वही मुझे चेक करना है क्या है। अब देखो मैं यहाँ पे सॉल्व करूंगा, यहाँ तक पहुंचा हूँ। अब मुझे मेरे क्वेश्चंस पे आना पड़ेगा। क्वेश्चन पे आया मैं, देखो क्वेश्चन पे जब आप आओगे तो क्वेश्चन पे आने के बाद ये देखो ये अपने को प्रूफ करना है, ध्यान से देखो ये प्रूफ करना है, ये वैल्यू लास्ट में पुटअप करना है, वो कैसे करना है क्या करना है वो तो बताऊंगा, पर मुझे ये है कि देखो यहाँ पे सब स्क्वायरिंग वाले, ये भी स्क्वायरिंग वाले का ही पूरा पार्ट है, देन यहाँ पे सिंगल वाला भी है, फर्स्ट ऑर्डर वाला भी है, मतलब ये दोनों मिलके आए हुए, तो अपने को फर्स्ट ऑर्डर भी अप्लाई करना पड़ेगा, देन कोरोलरी भी अप्लाई करना पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं ना, ये सब तो जिंदगी में हम कर चुके हैं यार। बस क्या करना है, फटाफट फटाफट इसके आंसर्स लिखो। ये देखो अगर ऐसा कुछ आया तो डरना नहीं है। ये देखो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ बाय Eulers थ्योरम, पहले मैं फर्स्ट ऑर्डर के लिए Eulers थ्योरम अप्लाई कर दे रहा हूँ, बाय Eulers थ्योरम। यहाँ पे भी क्या लिखूंगा, बाय Eulers थ्योरम। अब बाय Eulers थ्योरम के अकॉर्डिंग यहाँ पे क्या होगा, x आएगा और डेल u हम लिखते हैं, पर हमारा फंक्शन अभी क्या है v, इसलिए अच्छे से समझना, del v by del x plus y del v by del y equal to क्या होगा, एन जेड आएगा, इक्वल टू क्या होगा, एन जेड नहीं आएगा, v आएगा, क्योंकि v के फॉर्म में है। तो अब इसे हम क्या लिखेंगे, x del v by del x plus y del v by del y equal to n, yes value of n is 3, तो यहाँ पे क्या है थ्री वी। ये हमने यूलर्स से निकाल दिया। अब ये हमने यूलर्स से निकाल दिया, सेम इनका भी निकाल दो भाई। यहाँ पे क्या आएगा, एक्स डेल डब्ल्यू हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या आएगा, del W by del x plus y del W by del y equal to N W. Then finally x del W by del x plus y del W by del y equal to N का वैल्यू कितना है, 4 है, तो यहाँ पे क्या आएगा फोर डब्ल्यू। आई थिंक आपको ये समझ में आया। ये फर्स्ट एक्सरसाइज का पार्ट है। फर्स्ट एक्सरसाइज मतलब जो मैंने पहले लेक्चर्स में, सेकंड लेक्चर्स में बताया था वो वाला पार्ट है। अब मुझे फर्स्ट ऑर्डर का तो मैंने कर दिया है, अब मैं यहाँ पे 1 दे दे रहा हूँ, यहाँ पे मैं 2 दे दे रहा हूँ। अब मैं क्या करूँ पता है, कोरोलरी भी अप्लाई कर दे रहा हूँ, क्योंकि मुझे सेकंड ऑर्डर भी वहां पे दिखा है। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, corollary of Euler's theorem.
वहाँ नहीं लिखूँगा तो भी चलेगा, पहले कोरोलरी लिख दे रहा हूँ। कोरोलरी अपना क्या था, एक्स डेल वी के फॉर्म में ही कोरोलरी बना रहा हूँ, del v square upon del x square plus two x y del square v upon del x into del y और y square del square v upon del y square equal to, याद होगा आपको क्या था, एन, एन माइनस वन और ये वी है तो साथ में क्या आएगा वी। अब इसी में मैं आंसर लिख रहा हूँ, x del square v upon del x square plus two x y del square v upon del x del y, y square del square v, बस सम लेंथी है, समझने में बहुत ईजी है। अब देखो यहाँ पे एन का वैल्यू क्या है हमें पता है, एन का वैल्यू क्या था थ्री है, तो यहाँ पे देखो मैं थ्री लिख रहा हूँ, थ्री माइनस वन और क्या आएगा वी आएगा, तो थ्री, थ्री माइनस वन कितना होगा टू we, तो मतलब फाइनली क्या आया सिक्स we. तो मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ यहाँ पे सिक्स we, आप चाहिए तो एक स्टेप और लिख सकते हो। तो यहाँ पे डायरेक्ट आंसर क्या है सिक्स we. कैसे आया देखो मैंने यहाँ पे फॉर्मूले में वैल्यू पुटअप करके लिखा। अब ये भी हो गया अपना पार्ट, तो अपन इसको भी बॉक्स बना दे रहे हैं। पहली बार मैं इतने सारे कलर्स का यूज कर रहा हूँ। हाँ, ये हमारा इक्वेशन नंबर क्या हो गया थर्ड। अब ये थर्ड होने के बाद सेम यहाँ पे भी अप्लाई करूंगा, सेम यहाँ पे अप्लाई करूंगा कोरोलरी। अब फिर से लिखने की जरूरत नहीं, तुमने लिखा है पर लिखना है तो लिख दो। क्या आएगा बोलो। <clears throat> आप चाहिए अगर आपके बुक पे जगह नहीं हो रहा दो पार्ट में, आप वैसे तो हो जाना चाहिए, आप नीचे नीचे एक बार पूरा एक का सॉल्व कर लो, फिर एक बार दूसरे का सॉल्व करो। मैं क्यों बाजू बाजू में सॉल्व कर रहा हूँ कि आपको चीजें इजीली समझ में आए। अब देखो यहाँ पे एक्स डेल स्क्वायर डब्ल्यू का है फॉर्म, तो यहाँ पे क्या आएगा W upon del x square plus two x y del square W upon del x into del y plus y square del square W upon del y square equal to क्या आएगा, फॉर्मूला सेम है, N N minus one W, W क्यों है आपको पता है। फिर यहाँ पे क्या होगा, x del square W upon del x square plus two x y del square W upon, यहाँ पे क्या आएगा y square del square W upon del y square equal to, yes what is N, N अगर यहाँ पे फोर है, देखो फोर, फोर माइनस वन कितना होगा three, four minus one three W, मतलब कितना आएगा ट्वेल्व डब्ल्यू। अब ये हो गया, इसे भी आप बॉक्स बना दो, बना दिया।
अब अगर ध्यान से देखोगे यहाँ पे जितने भी टर्म्स हैं, हमने इस टाइप का सम इसके पहले वाले लेक्चर्स में किया है। अगर यहाँ पे हमें जो आंसर्स में चाहिए ना, वो यू के फॉर्म में चाहिए। देखो आंसर्स हमारा सब यू के फॉर्म में, तो जहाँ पे W, क्योंकि u का इक्वल टू क्या है, v और w जहाँ पे आ रहे हैं, v और w दोनों को प्लस कर दो, उसको u बना दो। देखो मैं कैसे कर रहा हूँ, जिसको नहीं समझ में आ रहा है वो पूरा का पूरा ये पूरा का पूरा वहां पे लिख दे और पूरे को प्लस कर दे। जो ये लिखा है ये I think आपको ये पूरा का पूरा याद ही है ये, और कैसे आया पहले मैं ये लिख देता हूँ, जिसको नहीं समझ में आ रहा हो पहले क्वेश्चन से पूरा लिख दे और कैसे लिखा वो भी समझा देता हूँ। देखो यहाँ पे चारों चीजें हैं, मैं यहाँ पे देखो लिख रहा हूँ, देखो मैं यहाँ पे एक लाइन लिख रहा हूँ, add first second third and fourth. अब मैं ये फोर्थ भी ले लूँ, अब मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, मेरे क्वेश्चन का ही पार्ट लिख रहा हूँ, पर कैसे आया वो बता रहा हूँ, पर पहले लिख दे रहा हूँ कि अगर कभी-कभी एग्जाम्स में कैसा टाइम कम रहता है तो आप क्या कर सकते हैं, चीज़ों को लिख दो, उस टाइम पे वो तुम्हें पता है कि वही आने वाला है, पर कैसे आया वो भी बता दूंगा। पहले मैं ऊपर का जो पार्ट है वो लिख दे रहा हूँ, एक्स स्क्वायर है वहाँ पे, डेल स्क्वायर यू है, डेल एक्स स्क्वायर है, प्लस टू एक्स वाई है, del square u upon del x into del y है, प्लस वाई स्क्वायर है, del square u upon del y square है, plus x del u by del x है, plus y del u by del y है। चेक कर लो भाई, यही सब है ना, सम बहुत बड़े चले जाते हैं यार। कैसा मजा आ रहा है कि नहीं लेक्चर में? और बहुत सारे बच्चे ना बहुत अच्छे से कर रहे हैं, देखो अच्छे से कर लोगे तो आपको क्लास ये सब जाने की जरूरत ही नहीं है। देखो सेम है, पूरा का पूरा लिख दिया। अब ये लिखा आया कैसे वो भी समझा दे रहा हूँ। देखो मैंने इसके पहले वाले लेक्चर्स में इसके ऊपर डिस्कशन किया है। इक्वल टू, अब मैं क्या करूंगा पता है, ये देखो ये वाला जो पार्ट है ना कैसे आया ध्यान से समझना। कहाँ पे एक्स स्क्वायर है ध्यान से देखो, एक्स स्क्वायर एक यहाँ पे, सॉरी मैंने यहाँ एक्स लिख दिया है, एक्चुअली यहाँ पे एक्स स्क्वायर आएगा, यहाँ एक्स स्क्वायर आएगा, यहाँ पे भी एक्स स्क्वायर आएगा, और मैंने कहीं पे एक्स नहीं लिख दिया है ना ऊपर, पहले देख लो, हाँ नहीं एक्स स्क्वायर है, सही है, एक्स स्क्वायर सही है। कभी कभी घाई घाई में लिखते टाइम हो जाता है। चलो हाँ, अब देखो अगर ध्यान से देखोगे तो एक्स स्क्वायर यहाँ पे भी ये, अगर मैं दोनों पार्ट को लेकर आऊँ, जैसे ये देखो एक्स स्क्वायर दोनों में से मैंने बाहर लिया, दोनों में कॉमन है, और del square v upon del x square वहां से है, और यहाँ से क्या आएगा del square w upon del x square, दोनों आ गए। और आपको पता है वी और डब्ल्यू से क्या बनता है दोस्तों, यू बनता है, तो इसको मैं del square u upon del x square लिख सकता हूँ। इसलिए ये वाला जो पार्ट है ना ये दोनों से आया। सेम यहाँ पे ये वाला जो पार्ट है ये दोनों से आया, दोनों को ऐड करने पे आया। ये वाला जो पार्ट है ये वाला पार्ट ये दोनों से आया, देखो W और V को प्लस करके U आ गया। ये वाला पार्ट ये दोनों से आया, और सेम यहाँ पे v और w को प्लस किया तो ये वाला पार्ट आया u के फॉर्म में। तो I think आपको यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें समझ में आ गई, ये वाला y वाला। अब यहाँ पे आपको ये सब चीज़ें समझ में आई कैसे कहाँ से कौन सा पार्ट आया। इसके पहले वाले लेक्चर्स में मैंने एडिंग करके भी दिखाया, पर मेरे हिसाब से अब इतना लिखने जाओगे तो बहुत लेंथी सम हो जाएगा यार। अब सभी को प्लस कर दो, इसका वैल्यू क्या था, थ्री भी था, इसका वैल्यू क्या था, फोर डब्ल्यू था, इसका वैल्यू क्या था, सिक्स भी था, और इसका वैल्यू क्या था, ट्वेल्व डब्ल्यू था। अब हमें क्या करना है, हमारा सम सॉल्व करना है। देखो इक्वल टू, ये पूरा फिर से मैं नहीं लिख रहा हूँ, इक्वल टू प्लस करोगे ना तो ये देखो v वाला v को प्लस कर दो, तो ये दोनों को प्लस करोगे तो क्या होगा, नाइन we, और ये दोनों को प्लस करोगे, ये दोनों को, तो आंसर कितना आएगा, सिक्सटीन डब्ल्यू, क्योंकि ट्वेल्व और फोर सिक्सटीन डब्ल्यू। पर अगर उन्होंने लास्ट में हमें एक क्वेश्चन में एक पार्ट दिया है दोस्तों, यहाँ तक हमारा आंसर राइट हो गया, इसके आगे सॉल्व करने की जरूरत है कि नहीं वो कैसे पता चलेगा, तो उन्होंने क्वेश्चन में कुछ दिया है। देखो कितना लेंथी सम है, ये देखो इन्होंने क्वेश्चन में कुछ दिया है at x equal to one and y equal to one, मतलब तुम्हें जो वैल्यूज फाइंड आउट करना है वो क्या करना है, x इक्वल टू वन और y equal to one find out करना है। तो ये वैल्यू हमेशा जहां पे तुम u और v u और w कंसिडर किए हो ना, मतलब v और w उसमें पुट करना है। देखो मैं कर रहा हूँ, हमारा v क्या था, ये देखो हमारा जो v क्या था ऊपर तुमने लिखा है x क्यूब क्या था, sine inverse y by x था, और साथ में हमारा w क्या था, I think x raise to four था, चेक कर लेता हूँ, x रेस टू फोर, हाँ देखो ये देखो मैंने सही लिखा है, x cube sine inverse y by x था, w क्या था, x raise to four tan inverse y by x. जाओ ना भाई, तुम्हें टेंशन नहीं है, तुम तो बुक में से देख लोगे, मेरे को स्क्रीन में कितना दिक्कत हो रहा है। Tan inverse y by x, और जो अच्छे से लेक्चर्स देख रहा होगा ना वो सब चीज़ें खुद से सॉल्व कर रहा होगा, इसमें मैंने कुछ नया नहीं बताया, बस सम ऐसे ही सम जो थोड़े बहुत ज्वाइन रहेंगे ज़्यादा मार्क्स के लिए आ जाएंगे। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, put x equal to one and y equal to one करना है। तो ये क्या हो जाएगा, v इक्वल टू वन का cube one sine inverse one one, तो v equal to sine inverse one, sine के टेबल में वन किसका वैल्यू है दोस्तों, नाइन्टी का, तो यहाँ पे क्या आएगा पाई बाय टू।
देन अगर वैसे ही आप यहाँ पे करोगे डब्लू, तो यहाँ पे सेम पुट करो वन, और ये भी क्या हो जाएगा टेन इनवर्स वन, तो ये क्या होगा y equal to tan inverse W equal to one, then W equal to tan inverse one. Tan के टेबल में वन किसका वैल्यू है, अगर चाहिए तो आप ये अपने कैल्सी पे भी चेक कर लो, अगर किसको वैल्यू नहीं आता होगा डायरेक्ट टेन इनवर्स वन पुट करो, आपको पता चल जाएगा। पर अगर पता है तो अच्छी बात है, पाई बाय फोर का वैल्यू है। अब यहाँ पे मुझे v और w के वैल्यूज मिले, बस मुझे क्या करना है, ये वैल्यूज को यहाँ पे पुट कर देना है। देखो मैं इसके आगे सॉल्व कर रहा हूँ, ये जस्ट वैल्यूज मिले, बस इसी को पुट कर देना। नाइन है, v का वैल्यू मुझे कितना मिला पाई बाय टू, और सिक्सटीन है, w का वैल्यू कितना मिला पाई बाय फोर। करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे देखो ये फोर वन जा फोर फोर जा, और ये तो नहीं हो रहा, तो फाइनली क्या बचा nine pi upon two plus four pi, तो ये क्या हो जाएगा nine pi plus four two ज़ा एट पाई और अपॉन क्या टू। तो फाइनली आंसर क्या आएगा, फाइनली आंसर आएगा तुम्हारा सेवनटीन पाई अपॉन टू। तो देखो एक क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए मैंने कितना लंबा टाइम लिया और कितना सिस्टमेटिक तरीके से बताया, पर अगर मैं जो चीज़ें बता रहा हूँ मुझे उम्मीद है कि आपके दिमाग में पूरा का पूरा बैठ जा रहा होगा और आपको बहुत मजा आ रहा होगा। तो प्लीज़ मेरे साथ चीज़ें सॉल्व करते जाओ। इसके बाद अभी मैं दो तीन सम और लूंगा जो इंपॉर्टेंट सम है, देन उसके बाद मैं आपका स्टार्ट करूंगा मिनिमा मैक्सिमा। मिनिमा मैक्सिमा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत सिंपल तरीके से आपको बता दूंगा। एक क्वेश्चन सिक्स मार्क्स का कंफर्म आने वाला है, कंफर्म, और बहुत ईजी है यार, ट्वेल्थ की तरह सिखा दूंगा। उसमें नॉर्मल डेरिवेटिव नहीं आता रहेगा, दो तीन डेरिवेटिव के फॉर्मूला याद करना हो जाएगा, तो वो मैं बता दूंगा। देन उसके बाद अपन स्टार्ट करेंगे अपना सक्सेसिव वाला पार्ट, और फिर साथ में और भी बीच में कुछ अगर मेरे पास टाइम रहा तो एक्स्ट्रा पार्ट कराऊंगा। और बहुत अच्छे से आप स्टडी कर रहे हो वीडियो को देखने के लिए, पर वीडियो को यार दोस्तों तक भेजो जिससे हमें अच्छा लगे, और अच्छा अगर वीडियो समझ में आता है तो लास्ट में कमेंट करना। वीडियो को देखने के लिए दिल से thank, thank you so much दोस्तों। जय हिंद दोस्तों।